तो footer credit जो होता है वो ये कहलाता है जहाँ पे कॉपीराइट वगैरह होता है और blog की नाम होता है या blogger लिखा होता है, इस तरह से इसको कहते हैं footer credit. तो मैं आज आपको दिखाऊंगा news plus में। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे जाना पड़ेगा अपने, और यहाँ पे जाने के बाद हमें जो है सबसे पहले जो करना पड़ेगा, ये news plus की पड़ी हुई है यहाँ पे। तो सबसे पहले हम जो है इसको अनजिप करेंगे। अगर हमने इसको अनजिप नहीं करा तो ये जो है template इसको हम इसमें ऐड नहीं कर सकते अपनी blog के अंदर। तो ये है, इसके अंदर आप ये देख रहे होंगे ये वाली जो फाइल है इसको हम लेते हैं एक्स एम एल की जो फाइल होती है इसको हम लेते हैं। तो मैं आपको अब दिखाता हूँ किस तरह से हम इसको लेंगे। तो यहाँ पे हम जाएंगे थीम के अंदर। तो थीम में जाने के बाद आप कस्टम देख रहे होंगे, कस्टम के बराबर में ये डाउन एरो है, इस पर हम जाके ओपन करेंगे। तो यहाँ से भी हम कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ से लेंगे रिस्टोर से, तो ये बहुत ईजी है यहाँ से लेना। और हम अपलोड करेंगे इसको। अपलोड करने के बाद मेरे ये डेस्कटॉप पे है, तो मैंने इसको अनजिप कर लिया था। ये देखिए मैंने अनजिप कर लिया यहाँ पे। अगर ये अनजिप नहीं करता तो ये यहाँ पे ये शो नहीं करता, तो मैंने अनजिप कर लिया है, ओपन करता हूँ। और ये जो फाइल है एक्स एम एल की, ये हमें लेनी है यहाँ पे, इस तरह से सेलेक्ट करनी है। यहाँ जाके हम ओपन करेंगे। ये रिस्टोरिंग थीम हो रहा है यहाँ पे, आप देख सकते हैं। तो फ्यू सेकंड के बाद ये हमारा रिस्टोर्ड हो गया है। और मैं आपको फिर से दिखाता हूँ व्यू blog का इसका। तो ये देखिए news plus का आ गया है यहाँ पे। और आप यहाँ नीचे आते चले जाएंगे लास्ट में, तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये जो है ये, तो आप यहाँ नीचे देख रहे होंगे यहाँ लिखा है crafted with by templates yard distribute by blogger templates. तो इसको हमें चेंज करना है, तो कैसे करते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसको हम यहाँ पे जाएंगे दोबारा से, जहाँ पे ये हमने थीम हम सेलेक्ट करा हुआ था, और फिर दोबारा से हम यहाँ जाएंगे और पहले हमने रिस्टोर करा था और अब हम यहाँ से जाएंगे एडिट एच टी एम एल। तो इस तो ये एडिट एच टी एम एल का पेज ओपन हो गया। इस तरह से अगर आप यहाँ पे ढूंढेंगे उसको कि हमें footer credit कहाँ पे जाके उसकी चेंजेस वगैरह करना है, आपको कुछ अपना लगाना है, तो किस तरह से लगाएंगे तो मैं आपको दिखाऊँ। इस तरह से आप अगर आप ढूंढेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो मैं आपको शॉर्टकट बता देता हूँ इसका किस तरह से आप ढूंढेंगे। आप यहाँ पे जाके माउस कर्सर जो है कहीं पे भी आप एक बार क्लिक कर दें तो ये देखिए टाइप वाई के और पी के बीच में ये ब्लिंक कर रहा है। यहाँ जाने के बाद आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल एफ की प्रेस करना होगी, तो आप देखेंगे यहाँ ऊपर सर्च आ जाएगा। सर्च में जाके आप पेस्ट कर देंगे। तो आपको ये लिखना होगा यहाँ पे क्राफ्टेड विथ, और उसके बाद आप यहाँ पे एंटर मारेंगे तो आप डायरेक्ट देखिए यहाँ पे आ जाएंगे।
तो अब आपको जो है यहाँ पे जाके काम करना है। तो देखिए अगर आप यहाँ पे जाके यहाँ पे आप देख रहे होंगे क्राफ्टेड क्राफ्टेड विद और फिर यहाँ पे बाई देख रहे होंगे आप, और यहाँ पे और देख रहे होंगे ये template यार्ड लिखा हुआ है डिस्ट्रीब्यूटेड बाई, और यहाँ पे आप देख रहे होंगे blogger template. तो अगर आप इनकी ये लिंक वगैरह हटाते हैं, अपने लगाते हैं यहाँ पे template के ये, तो आपकी जो blog है वो यहाँ से हट जाएगी, वो आपकी blog जो है वो वर्क नहीं करेगी। तो ये जो उन्होंने साइट बनाई है, तो ये जो सेटिंग रखी है ये बाय डिफ़ॉल्ट है। अगर आप यहाँ कुछ भी डालेंगे उसके बाद भी ये जो है इसी के ऊपर चली जाएगी, तो ये आप नहीं कर सकते। तो मैं आपको बताता हूँ तरीक़ा इसको आप किस तरह से करेंगे और अपना लगा सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये डिव क्लास और कॉपीराइट एरिया आ रहा है यहाँ तक। तो आपको यहाँ जाने के बाद आपको एंटर मारना है और इसको नीचे कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे इतना कॉपीराइट इस तक यहाँ तक आ गया है और ये क्राफ्टेड विद यहाँ नीचे आ गया है। तो उसके बाद आप यहाँ पे नीचे देख रहे होंगे ये क्राफ्टेड के से पहले आपको एक डिवीज़न बनाना है। यहाँ पे जो ये डिव है यहाँ पे आपको बनाना है इसका। तो मैं यहाँ से तो जो है मैं कॉपी और वहाँ जाके पेस्ट कर देता हूँ इसको। तो ये लिखने की ज़रूरत नहीं है डिव की, तो ये मैं यहाँ पे जाके कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए ये मैंने यहाँ पे जाके कॉपी पेस्ट कर दिया है, सिर्फ इतना लिखा है, ये आप देख सकते हैं, ये यहाँ तक मैंने लिखा है क्राफ्ट से पहले। तो ये आपको जो है ये देखिए ये आपको ये लिखना होगा, यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दिएगा। तो आप ये मेरा देख के स्क्रीन से अपने नोटपैड पे लिख के और इसको यहाँ जाके पेस्ट कर दिएगा, तो ये इस तरह से यहाँ डिवीज़न आ जाएगा। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे फ़ॉन्ट साइज़ जो है ये फ़ॉन्ट साइज़ आ गया है यहाँ पे और वन पिक्सल है। तो वन पिक्सल जो है इसका जो ये सारी चीज़ें इनकी जो दिख रही हैं ये बहुत छोटा साइज़ हो जाएगा और तो ये जो है फिर दिखाई नहीं देगा। ये जो इनके है ये template यार्ड वगैरह जो आपको दिख रहा है, तो ये इसका वन पिक्सल से बहुत छोटा साइज़ हो जाता है। और उसके बाद हमने करा है ये ऑप्टिसिटी, तो ये यहाँ हमने ज़ीरो कर दिया है, तो ये विजिबल नहीं होगा, यहाँ पे ये दिखेगा नहीं। तो यहाँ पे इसको करने से छोटा, क्योंकि ये जो इन्होंने दिया है यहाँ से जो है इसको जो है हम कुछ नहीं कर सकते, इसमें ना रिमूव कर सकते हैं ना चेंज कर सकते हैं। तो इसीलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ आप किस तरह से इसको चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये साइज़ वन पिक्सल हो गया तो ये छोटा हो गया, और ये ऑप्टिसिटी जो हो गया ये ज़ीरो हो गया तो ये विजिबल नहीं होगा, तो ये सब चीज़ें दिखेंगी नहीं। तो उसके बाद हमने यहाँ पे डिवीज़न जो है वो ओपन किया था। अब हमें यहाँ लास्ट में जाके इसको हमें क्लोज़ करना है डिवीज़न को। तो यहाँ जाएंगे और हम इसको या इस तरह से ब्रैकेट लगाएंगे और डिव लिख के और फिर इसको क्लोज़ करेंगे यहाँ। तो ये हमारा क्लोज़ हो गया है इसका। तो ये देखिए यहाँ पे, और इसको आप चाहें तो इधर कर लें नीचे, यहाँ पे भी लगा सकते हैं आप और यहाँ पे भी कर सकते हैं।
तो ये हमारा क्लोज हो गया यहाँ पे, इतना भी आप सेव करें। अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी मुझे और इसमें करना है। तो यहाँ तक हो गया है। अब मैं करता हूँ इसमें और आगे। सेव करने से ये चेंज हो गया, इसमें नीचे मुझे और आना होगा। आ, हाँ तो ये मैं यहाँ तक आ गया, ये मेरा कंप्लीट हो गया है यहाँ तक। ये देखिए यहाँ तक मेरा कंप्लीट हो गया है। अब मैं आपको नेक्स्ट बताता हूँ इसमें क्या करना है। तो यहाँ तक हमारा हो गया। अब हमें क्या करना है, अब हमें अपना कहाँ पे लिखना होगा, ये तो हमारा जो है ये तो उनका है। अब हमें यहाँ पे लिखना होगा अपना। तो यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कॉपीराइट लिख सकते हैं यहाँ। अब ये हम अपना लिख रहे हैं, ये कॉपीराइट एरिया जो है, ये डिफ, ये जो हमारा है, जो पहले था, तो ये कॉपीराइट जो है यहाँ पे हम लिखेंगे कॉपीराइट, और ये 2023 है, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं ये, तो कॉपीराइट 2023। तो अब यहाँ तक हमारा हो गया। अब यहाँ पे हम अपना कोई लिंक वगैरह देना चाहते हैं, जैसे blog वगैरह का है, तो यहाँ से हम इसको कॉपी करेंगे यहाँ तक, यहाँ तक हमने ये कॉपी कर लेंगे इतना। तो ये देखिए ये जो है ए बाई के बाद, और यहाँ पे आप देख रहे होंगे ए हरीफ, तो इसको हमें कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद ये हम यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे पेस्ट कर देंगे इसको। तो ये देखिए यहाँ पे आ गया है। अब हमें ये चेंज करना होगा यहाँ पे, और उसके बाद ये करना होगा। तो यहाँ पे आपकी जो भी blog हो वो दे दें। जैसे मेरी जो blog है उसका नाम है हॉट कॉफ़ी, तो मैं ये लिख देता हूँ यहाँ पे हॉट कॉफ़ी फॉर यू। तो ये मैंने यहाँ पे लिख दिया है। और उसके बाद जो आपकी blog हो, जैसे ये मेरी blog है, मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा इसको नीचे करके। तो ये हॉट कॉफ़ी फॉर यू और blog स्पॉट ये यहाँ आ गई है। यहाँ से मैंने इसको पेस्ट करने के बाद और यहाँ जाके मैं इसको कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे जाके इसको पेस्ट कर दूँगा। कहाँ पे, ये जो है यहाँ पे आप जो इनकी देख रहे होंगे, यहाँ पे मुझे इसको पेस्ट करना है। तो ये मैंने यहाँ पे अपना पेस्ट कर दिया है। तो ये आप यहाँ पे दे सकते हैं, कॉपीराइट कर दिया। फिर मैंने ये अपनी blog का यहाँ पे दे दिया है और उसके बाद ये इसका नाम दे दिया, यहाँ आप देख रहे होंगे। और ये जो है एज इट इज़ रहना है, इसको आपको छेड़खानी कुछ नहीं करनी है। तो यहाँ पे हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो अब मैं आपको यहाँ जाके आपको सेव करना होगा। तो ये देखिए अगर यहाँ पे कोई एरर नहीं आता है तो समझिए आपका ये हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। तो देखिए यहाँ पे ये प्रोसेसिंग हो रही है और सक्सेसफुल ये हो चुका है। तो अब मैं जाता हूँ अपनी blog के ऊपर और यहाँ पे आप ये देख रहे होंगे ये सब लिखा हुआ था, तो यहाँ पे मेरा आता है या नहीं आता। तो मैंने इसको रिफ़्रेश कर दिया है। रिफ़्रेश के बाद देखते हैं यहाँ पे क्या आता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कॉपीराइट, आप इसमें कैपिटल चाहें कैपिटल दे सकते हैं, स्मॉल चाहें स्मॉल दे सकते हैं, जो चाहें आप यहाँ पे दे सकते हैं। ये देखिए यहाँ तो ये बिल्कुल परफेक्ट वर्क कर रही है। यहाँ पे देखिए मैंने इसको दिखा दिया आपको किस तरह से ये चेंज होता है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you guys.